नमस्कार, मैं हूं अनंत कुमार। live लगातार में आपका स्वागत है। मैं इस वक्त हूं तेनुघाट का ITI के यह भवन है और इस भवन में कौशल विकास केंद्र के तहत यहां पर बच्चियों को ट्रेनिंग दिया जा रहा है। आप यहां देख सकते हैं कि दीनदयाल उपाध्याय कौशल केंद्र है और इस केंद्र में करीब 450 बच्चियां हैं जो यहां पर ट्रेनिंग ले रही हैं। ट्रेनिंग के बाद ये अपना स्वरोजगार खुद के कर सकती हैं या तो जो बड़े कंपनियां हैं या छोटी छोटी जहां भी देश के अंदर में जो भी कंपनियां होगा उनका वहाँ रिप्लेसमेंट होगा और उनको वहाँ काम दिया जाएगा। हम बात करेंगे कि यहाँ के जो कार्यभार को देख रहे हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे और बात करके अभी और कुछ हम आपको बताएंगे। मेरे साथ है सेंटर कोऑर्डिनेटर, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम सुमित दत्ता हो गया।
यहाँ जो कार्यक्रम चल रहा है, क्या कार्यक्रम है,
ये एक हमारी प्रोजेक्ट चल रही है DDU KK Deendayal Upadhyay Kaushal Kendra, ये मेगा प्रोजेक्ट है। इसमें हम लोग हमारी मेन मकसद जो हमारी है, बच्चे लोग को जो महिला है और किशोरी हैं उन लोग को ट्रेनिंग देना, सिलाई मशीन की ट्रेनिंग दी जा रही है। जो हमारी कोर्स है उनको हम लोग ACT कहते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट टेलर। ये कोर्स में इसके साथ साथ हम लोग डोमेस्टिक मशीन के बारे में इनको नॉलेज दिया जाता है थ्योरी के माध्यम से, और प्रैक्टिकल भी इन लोगों को बताई जाती है। और इनके साथ साथ इनको इंग्लिश के बारे में इनका पर्सनालिटी डेवलप करवाया जाता है, सॉफ्ट स्किल का क्लास करवाई जाती है, और साथ साथ इनको कंप्यूटर की भी नॉलेज दी जाती है कि कंप्यूटर के बारे में।
कितना दिन का कोर्स है ये,
ये कोर्स जो होती है 3 महीना की कोर्स होती है, जिसमें इनको 72 दिन का क्लास करना होता है। और इनके
और जो अभी कार्य शुरू हुआ है कितना दिन हो गया?
अभी हमारे जो बैच हुए हैं, आज कुछ बैच हमारे ये ख़त्म हो रहे हैं। फिर बच्चे लोगों की ट्रेनिंग करने के बाद इनका एग्ज़ाम होगा, असेसमेंट एग्ज़ाम, इनके बाद उनको प्लेसमेंट के लिए भेजा जाता है।
अभी हम कुछ बच्चियों से भी बात करेंगे जो यहाँ पर ट्रेनिंग ले रही हैं कि आखिर यह 72 दिन में जो पहला बैच है उन लोगों ने क्या सीखा है। मेरे साथ कुछ बच्चियां हैं और इनसे से जानने की कोशिश करेंगे कि इन लोगों को क्या ट्रेनिंग हुआ। क्या नाम है,
My name is Ritu Kumari, I am from Dhende.
अभी क्या ट्रेनिंग हुआ, क्या सीखी, अभी किस चीज़ का ट्रेनिंग हो रहा था?
हम लोग का ICT का ट्रेनिंग हो रहा था और हम लोग
सीटी का मतलब पूरा सीटी क्या?
Self employed trailer.
अच्छा, वो टेलरिंग का कपड़ा जो सिलाई होता है उसका ट्रेनिंग है। हाँ, क्या क्या सीखी है अभी आप?
अभी हम कुर्ती बनाना सीखे हैं, सिंपल कुर्ती और सिम्स शर्ट और अम्ब्रेला फ्रॉक और मास्क और
और ट्रेनिंग के बाद क्या करना चाहती हैं?
Sir job.
Job करना चाहती हैं। और मेरे साथ और बच्चियां हैं, क्या नाम हुआ,
Soni Kumar.
क्या ट्रेनिंग मिला अभी?
ICT का।
आपको
मेरा नाम है मीनू कुमारी, SIT का कोर्स करने आई हूँ। सेल्फ एम्प्लॉयड टेलर और कुर्ती सिलाई सीख रहे हैं और शर्ट सिलाई सीख रहे हैं और हम लोग को जॉब करना है।
कितना दिन से हो यहाँ?
यहाँ पे 2-3 महीना से है। यहाँ
और आप लोगों को इसके अलावा क्या क्या मिल रहा है? जो सुविधा है वो खाने पीने का, रहने का, वो सुविधाएं कैसी है?
सब कुछ अच्छा है, सब कुछ अच्छा है यहाँ पे, बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे हम लोग हैं, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे।
घर से कितना दिन से बाहर है?
हम लोग 3 महीना से बाहर है सर।
माँ बाबू से मिलने का मन करता है?
यस सर, जाने का तो मन करता है घर।
तो आज आप लोगों का आखिरी दिन था कि आज ये पूरा कोर्स आप लोगों का पूरा हो गया।
Yes sir.
कितने तो अभी आज यहाँ से छुट्टी हो गई आप लोगों को, तो अभी सीधे घर जाए।
Yes sir. हाँ, बहुत सारा ऐसा बैच है कि निकलने वाला है और कुछ बैच है कि अभी बाकी है निकलने के लिए, इसीलिए।
और कुछ बच्चियां हैं हमसे बात, क्या नाम हुआ,
My name is Khushboo Kumari, मैं तेनुघाट की हूँ और SCT का कोर्स करने आई हूँ, सेल्फ एम्प्लॉयड टेलर और जॉब।
क्या आगे करना है? जब यहाँ पहली बार आए थे तब कैसा लग रहा था और अभी जब जा रही तब कैसा लग रहा है?
जब आए थे तो अजीब से लग रहा था, लेकिन अब अच्छा फील हो रहा है।
बहुत सारे दोस्त मिले होंगे, नए नए बच्चे लोग हैं,
हाँ, और नए नए टीचर और नए लोग से मिले।
काम करने का है, जॉब करना है।
यस, जॉब करना है।
यहाँ बहुत सारे बच्चे हैं जो जॉब करना चाहती हैं, अपने पैरों पे खड़ा होना चाहती हैं। यह हमारा देश है, देश में पुरुष प्रधान समाज रहा है हमेशा से, लड़कियों को घर से बाहर निकलने का मौका नहीं मिलता है। लेकिन जैसे जैसे नया दौर आ रहा है, उस दौर में बच्चियां भी खुद अपने पैरों पे खड़ा होना चाहती है और अपने दम पर काम करना चाहती हैं, अपना जीवन जो है अपने स्तर से, अपने तरीके से बिताना चाहती हैं। यहाँ बहुत सारे बच्चे हैं जो इसी उम्मीद के साथ यहाँ ट्रेनिंग करने के लिए आए हैं और ट्रेनिंग के बाद इनको काम यदि मिल जाएगा तो निश्चित रूप से ये काम करेंगे और अपने पैरों पे खड़ा होंगे। आप देख रहे थे live लगातार, मैं हूँ Bermo से अनंत कुमार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।